दोस्तों, आज के समय में जितने भी लोग Blogger हैं या फिर वर्डप्रेस हैं, जितने आर्टिकल्स को पब्लिक करते जा रहे हैं, वो आर्टिकल्स इंडेक्स होना बहुत मुश्किल हो गया है। मैक्सिमम लोगों को यहाँ पर एक कमेंट था, मुझे Instagram पर बहुत सारे लोगों ने डीएम किया था कि मैं अपने आर्टिकल्स तो पब्लिक कर रहा हूँ लेकिन आर्टिकल्स मेरा इंडेक्स ही नहीं हो रहा है। तो भाई इंडेक्स नहीं होगा तो आर्टिकल्स आपका रैंक भी नहीं करेगा, Google को पता नहीं होगा कि आपका भी एक आर्टिकल्स है जो आपने यहाँ पर Blogger पर या फिर वर्डप्रेस पर साइट रन कर रहे हो, यानी आपका आर्टिकल्स के बारे में उसको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं रहेगा, तो आर्टिकल्स पब्लिक करने से कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो आज मैं आपको ऐसे मेथड बताऊंगा, Blogger हो या फिर वर्डप्रेस, अगर इस वीडियो को कंप्लीट देख लोगे तो मैं आपको गारंटी के साथ कर सकता हूं आपका हर आर्टिकल्स इंडेक्स होना शुरू हो गया होगा, चाहे आपने पहले से भी आर्टिकल्स पब्लिक किए होंगे या फिर और आगे फ्यूचर में करने वाले हैं, सारा आर्टिकल्स आपको इंस्टेंट इंडेक्स आपको शुरू होना वाला है। तो मैं आपको यही चीज़ आपको सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को कंप्लीट देखो। तो सबसे पहले मैं दिखा देना हूँ, मैं अपना टेक्निक यूज करता हूँ जो कि कल ही मैंने आर्टिकल्स पब्लिक किया है तेरह नवंबर को, और यहाँ पर देखोगे तो मैं एक बार आपको प्रूफ दिखा देता हूँ कि ये वर्क कैसे करता है। तो जैसे मैंने इस आर्टिकल्स को यहाँ पर लिंक पेस्ट किया है सर्च कंसोल में जाकर, तो यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आ जाएगा U R L is on Google, यानी कि मेरा आर्टिकल्स इंडेक्स है, और इंडेक्स कब है वो यहाँ से भी आप पता कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखोगे तो तेरह नवंबर को ही मेरा आर्टिकल्स यहाँ पर जैसे ही मैंने पब्लिक किया यहाँ पर इंडेक्स हो गया है। अब मैं बताऊंगा कि आपका आर्टिकल्स को कैसे इंडेक्स कराना है, कैसे मैं करवाता हूँ, तो आपको कैसे कराना है। उसके लिए मैं यहाँ पर यूज करूंगा Google क्लाउड का, जो Blogger के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है या फिर वर्डप्रेस है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूट्यूब पर वीडियो मिलेंगे लेकिन इससे रिलेटेड बहुत कम ही वीडियो बनाए हैं कि जो Google का क्लाउड सर्च कंसोल है उससे कैसे इंडेक्स कराते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर सर्च करना होगा Google क्लाउड। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ गूगल क्लाउड कंसोल, जो खुद का Google का है, एपीआई की मदद से हर एक पोस्ट को इंडेक्स करा देता है। तो गूगल क्लाउड कंसोल सर्च करोगे, यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर का लिंक आएगा उसको ओपन कर लेना है। देखोगे तो नीचे आना है, देखो यहाँ पर क्लाउड सर्च कंसोल यहाँ पर है, इसको सबसे पहले ओपन कर लेना है। इसी की मदद से हर आर्टिकल्स को इंडेक्स कराऊंगा जो आपको लाइव दिखाऊंगा। यहाँ पर आने से पहले एक चीज को नोट कर लेना है, आपका Blogger अकाउंट या फिर वर्डप्रेस अकाउंट या सर्च कंसोल अकाउंट सारा चीज सेम होनी चाहिए, तभी ये वर्क करेगा। देखोगे तो मेरा ये सारा चीज सेम है तभी ये वर्क करेगा, अदरवाइज आपको यहाँ थोड़ा प्रॉब्लम होगी। तो इस चीज़ को सबसे पहले ध्यान देना है। यहाँ पर आओगे तो अगर फर्स्ट बार में अगर लॉगिन करोगे तो इस तरह से दिखेगा। सिर्फ आपको करना क्या होगा, न्यू प्रोजेक्ट में जाना होगा और यहाँ पर ध्यान से जो भी स्टेप मैं बताता हूँ उसको ध्यान से फॉलो करोगे तब जाकर आपका हर एक आर्टिकल्स इंस्टेंट इंडेक्स होगा, अदरवाइज आप फेल्यूर हो जाओगे, बार बार एरर आएगा तो बाद में मुझे आप मत बोलना। उसके लिए सबसे पहले न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट करना पड़ेगा। तो न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर आपको चले जाना है। जैसे ही जाओगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और यहाँ पर प्रोजेक्ट का नाम डालना पड़ेगा। प्रोजेक्ट का नाम क्या होगा, जो आपका यहाँ पर जो वेबसाइट है उसी से रिलेटेड डाल सकते हो, ताकि बाद में इसको आइडेंटिफाई कर दिया जा सके। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ लिखा है sandeep blogging tips API और आपको क्रिएट के ऑप्शन पर चले जाना है। क्रिएट पर क्लिक करोगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर क्रिएटिंग हो गया है, होना स्टार्ट हो चुका है एपीआई, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा।
विद इन ए एक मिनट के अंदर में क्रिएट हो जाता है। सिलेक्ट प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर चले जाना है। जैसे ही चले जाओगे तो थोड़ा सा वेट करना है। देखो इस तरह से एपीआई जो आपने सेलेक्ट किया वो ऊपर में दिखा देगा। अब आपको यहाँ पर जाना है और यहाँ पर आपको I M A service admin का एक ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा I M A यहाँ पर एडमिन का है, तो इसके जगह पर जाना है और एक सर्विस अकाउंट आपको बनाने की जरूरत पड़ेगी। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। सर्विस अकाउंट बनाने के लिए एक ऑप्शन आएगी, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा सर्विस अकाउंट, इसके ऑप्शन पर क्रिएट करना है। जैसे इस पर जाओगे तो आपको एक थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और यहाँ पर ऊपर में देखोगे तो क्रिएट सर्विस अकाउंट के ऑप्शन आएगा, उसके ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आएगा सर्विस अकाउंट नेम में, तो यहाँ पर भी मैं डाल दे रहा हूँ sandeep blogging tips। आप अपना जो भी डालना होगा तो वो डाल सकते हो, तो मैं sandeep blogging tips API लिख देता हूँ। ध्यान से आपको फॉलो करना है। अगर एक भी स्टेप मिस कर देते हो तो आप बाद में मुझे कमेंट करोगे कि भाई आपने बताया वो वर्क नहीं कर रहा है, एरर आ रहा है, और वहाँ पर 404 का भी इशू कभी-कभी देखने को मिलता है। क्रिएट ए न्यू अकाउंट पर क्रिएट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है और आपको कहीं पर भी एन ए डिस्क्रिप्शन वगैरह मत डालना है। अब आपको रोल सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो इसमें जाना है और आपको यहाँ पर एडमिन एडमिन का रोल देने के लिए आपको करना क्या होगा, करंट के यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा करंट यूजर और ऑनर का एक ऑप्शन आएगा, इसको एडमिन कर देना है, ऑनर आपको दे देना है रोल में, और यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। जैसे क्लिक करोगे थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और देखो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सीधे डन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब आपको एक ईमेल और एक पासवर्ड दिया जाएगा जो आपको यहाँ पर सर्च कंसोल में आपको डालना है। अब आपको करना क्या होगा, गूगल सर्च कंसोल को ओपन करना होगा। मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है। तो करने के बाद देखो मैं यहाँ पर एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे यहाँ पर मेरे एक वेबसाइट है ये भी सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि इसी के लिए मुझे बनाना है तो सेलेक्ट कर लेता हूँ। और बाकी वेबसाइट जो भी आपको बनाना है, जो भी आपको इंस्टेंट इंडेक्स करवाना है उसको सेलेक्ट करना है। सेटिंग का एक ऑप्शन आएगा, वहां पर चले जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद देखोगे तो एक ऑप्शन आएगा ऑनरशिप वेरिफिकेशन का, और यहाँ पर देखोगे नीचे एक ऑप्शन आएगा यूजर एंड परमिशन का, यहाँ पर आपको जाना है। अब आपको ऐड ए यूजर के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। अब आपको ईमेल और यहाँ पर ऑनरशिप जो देना है वो आपको परमिशन देना होगा, उसके लिए वापस से यहाँ पर चले आना है और आपको यहाँ पर डबल क्लिक करनी है। जैसे क्लिक करोगे तो देखोगे तो आपके पास एक ईमेल आ जाएगा, उसी ईमेल को आपको कॉपी पेस्ट करना होगा। जैसे मैं इस पर क्लिक किया तो नीचे आना है, नीचे आने के बाद देखोगे तो एक ईमेल एड्रेस आपको दिया जाएगा, इसके ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इस ईमेल को कॉपी कर लेना है। मैनुअली चाहे तो आप कॉपी कर सकते हो, यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया है। अब जाकर यहाँ सर्च कंसोल में चले जाना है और आपको यहाँ पर ईमेल में डाल देनी है। परमिशन में आपको ऑनर सेलेक्ट करना है और उसके बाद ऐड यूजर पर ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है। थोड़ा सा वेट करने के बाद देखोगे तो लगभग एक या दस सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से आपका दो गो ऑनर हो जाएगा, जो अभी आपने एक ऑनर बनाया है एपीआई का। तो यहाँ पर सर्च कंसोल का काम मेरा फिनिश हो जाता है क्योंकि मैंने ऑनर्स इसको वेरिफिकेशन करा दिया है। अब सिर्फ आपको यहाँ पर आर्टिकल्स इंडेक्स करने के लिए सबमिट करनी पड़ेगी। अब आपको आर्टिकल्स इंडेक्स करने से पहले आपको एक एपीआई की जनरेट करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको चले आना है जब भी मैंने यहाँ पर दिखाया गूगल क्लाउड में, और यहाँ से एक्शन का एक थ्री बटन मिलेगा, उसके बाद मैनेज की के ऑप्शन आएगा, इसके ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है। जैसे क्लिक करोगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना है, लोडिंग लेगा और ऐड की के ऑप्शन पर जाना है, क्रिएट न्यू की में क्लिक करना है।
जेनसन है जो रिकमेंडेड रहेगा, सिर्फ आपको क्रिएट करना है। क्रिएट करोगे तो एक फाइल आपको डाउनलोड होना है, तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, वो डाउनलोड ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो यहाँ पर देखोगे तो मेरा फाइल डाउनलोड ऑटोमेटिक हो गया है। अब आपको एपीआई सर्विसेज को इनेबल करना पड़ेगा, जिसके लिए इसका फिर से इसको ओपन करना पड़ेगा। चाहे तो आप होम पेज में जा सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंडेड करूंगा होम पेज में मत जाना, डायरेक्ट आपको यहाँ पर गूगल पर सर्च करना है। देखो search console cloud dot Google dot com, यहाँ से सर्च करने के बाद नेविगेशन बार पे आपको चले जाना है। नेविगेशन बार आने के बाद यहाँ पर देखोगे एक ऑप्शन आएगा, यहाँ सर्विसेज, ऊपर में देखोगे तो एक आएगा ऑप्शन आएगा एपीआई एंड सर्विसेज का, इसके ऑप्शन पर क्लिक करनी है। जैसे क्लिक करोगे तो एक आपको एसी एपीआई ऑप्शन आएगा, इसको फिर से क्रिएट करना पड़ेगा, उसके बाद इसको इनेबल करना पड़ेगा। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ थोड़ा सा वीडियो लेट हो सकती है, थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा इस वीडियो को देखने के लिए, बाकी आपको सही हो जाएगा। इनेबल सर्विसेज के ऑप्शन आएगा, ऊपर में आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा indexing api, तो यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ indexing api और इंटर बटन आपको प्रेस करनी है। अब आपको फर्स्ट नंबर का एक ऑप्शन आएगा गूगल का जो इंडेक्सिंग टूल है एपीआई, इसके ऑप्शन पर आपको चले जाना है। जैसे जाओगे यहाँ पर आपको इनेबल करना पड़ेगा, जो एपीआई की होते हैं उसको इनेबल करना पड़ेगा। यहाँ पर देखोगे तो सिर्फ इनेबल करना है। अब यहीं पर काम खत्म नहीं होती है, यहाँ पर कुछ सेकंड लेगा, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर 50% वर्क डन होना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो गूगल ड्राइव है उसके साथ कनेक्ट करना पड़ेगा, तब जाकर आपका इंडेक्सिंग इंस्टेंट होना शुरू होगी। मैंने यहाँ indexing api इनेबल कर दिया है, तो यहाँ पर डिसेबल का ऑप्शन आएगा, यानी कि इनेबल मेरा हो चुका है। अब आपको एक करना क्या, अब आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा गूगल क्लाउड का, जो देख सकते हो क्लाउड का, इसी में आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। जो थ्री स्टेप है, अगर ये तीनों स्टेप ध्यान से देखकर फॉलो कर लेते हो तो आपको यहाँ पर जो भी आप आर्टिकल्स लिखोगे इंडेक्स होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान से देखना पड़ेगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर गूगल क्लाउड या गूगल ड्राइव को यहाँ पर कनेक्ट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर देखोगे तो प्ले का एक बटन आएगा, जिसके ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यहाँ पर देखोगे बता रहा है कि यहाँ जो जो ईमेल आईडी है वो यहाँ लेगा। ऊपर में गाइस देखोगे तो जैसे ही यहाँ पर मांगेगा परमिशन मांगेगा आपका गूगल ड्राइव का, तो यहाँ पर परमिशन दे देना है, कोई इसमें इशू वाली बात नहीं होगी। और जैसे ही करोगे तो यहाँ पर आपका ईमेल शो करेगा, ईमेल को यहाँ पर सेव कर देना है और अलाउ भी आपको जरूर करनी है। जैसे ही अलाउ करोगे तो आपका ईमेल कनेक्ट हो जाएगा। इससे अब आपका फर्स्ट स्टेप यहाँ पर देखो रोटेट हो रहा है, तो थोड़ा सा आपको इसमें वेट करने की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर मेरा ड्राइव है जो कनेक्टेड हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो मेरा ऑलरेडी कनेक्टेड दिखा रहा है और यहाँ सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है। लेकिन अब मुझे सेकंड स्टेप में करना है, तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेप को क्लोज कर देता हूँ और सेकंड स्टेप को करने के लिए नीचे आना है। और यहाँ देखोगे आपको ड्राइव में जो पाथ अभी डाउनलोड करवाया था उसको यहाँ पर अपलोड करना है। उसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, इसके ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा। ड्राइव का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, माई ड्राइव में जाना है और यहाँ एरो साइड में दिखेगा, इस पर जाकर इसको अपलोड करना है। जहाँ पर भी आपने फाइल डाउनलोड किया था, यहाँ देख सकते हो जेसन फाइल, उसको यहाँ पर सबसे पहले ओपन आपको कर लेनी है। यहाँ पर गाइस मेरा सक्सेसफुल पाथ है जो यहाँ पर जो मैंने फाइल अपलोड किया है वो अपलोड हो चुका है।
अब आपको माई ड्राइव में जाना है और आपको चूज करना है। माई ड्राइव में अपने जितने भी फाइल वगैरह दिखेंगे वो शो कर जाएंगे और अभी अपलोड किया है तो यहाँ पर शो करेगा, देख सकते हो। तो यहाँ पर जाना है और यही पाथ है जिसको कॉपी करना है, कॉपी टू पाथ। अब आपको करना क्या है, इस बटन पर नहीं क्लिक करना है। अब आपको एक चीज़ मैं और दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक हिडन फाइल इसके ऑप्शन पर क्लिक करनी है। अब आपको ये वाला पाथ है इसको चेंज करना है, तो इसको मैंने किया कॉपी और इसमें मैंने कर दिया इसको पेस्ट, यानी रिप्लेस हो गया है। रिप्लेस होने पर देखो यहाँ पर ऑटोमेटिक ले लेगा और आपको यहाँ पर रन पर क्लिक करनी है, तो थोड़ा सा आपको फिर से वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर मेरा फाइल जो मैंने पाथ को चेंज किया था वो सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर देखोगे तो टिक मार्क लगा हुआ है और नीचे में भी देखो सक्सेसफुल हो चुका है। अब हम लोग लास्ट स्टेप में चले आते हैं। तो सबसे पहले इसको मैं हाइड कर लेता हूँ। हाइड करने के बाद देखो जो लास्ट स्टेप है, थर्ड स्टेप, इसके ऑप्शन पर जाना है। अब आपको करना क्या है, जितना भी आपने पोस्ट लिख रहे हो, जैसे आर्टिकल्स ये वाला रहा, मैंने यहाँ पर नॉर्मली यहाँ आर्टिकल्स लिखा है, ये डेमो के लिए है, इसका कॉपी कर लेते हैं लिंक को। जैसे ये ड्राफ्ट में है इसीलिए मैं यहाँ पर जो पब्लिक है उसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। बाकी इसको एक बार चले आना है इस फाइल में जहां पर मैंने यहां पर करवाया था, यहां पर सीधा आपको चले आना है और यूआरएल को पेस्ट करना पड़ेगा। यूआरएल को जैसे ही पेस्ट करोगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और यहाँ एक रन का ऑप्शन आएगा, रन का ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। रन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर रन हो चुका है और यहाँ देखोगे सक्सेसफुल डन हो चुका है। कई बार कई लोग स्टेप को मिसिंग कर देते हैं, कई स्टेप को यहाँ पर आगे बढ़ा कर वीडियो को देखते हैं तो वहाँ पर एरर आएगी। लास्ट में मैंने सक्सेसफुल दिखा, ये जरूर होनी चाहिए, तभी जाकर आपको जितना भी पोस्ट है वो इंडेक्स होगा। जैसे कि आपने ए वाला आर्टिकल्स लिखा है तो इसका लिंक को सिर्फ कॉपी करना है और यही वाला पर जो मैंने अभी दिखाया है इस पर चले आना है और मैनुअली आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा जो भी आर्टिकल्स लिख रहे हो, क्योंकि ये Blogger है, Blogger पर कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि ऑटोमेटिक होते जाएगा। जैसे इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पर देखोगे रन करोगे तो लास्ट में सक्सेसफुल अगर लिख दिया तो समझिए आपका वर्किंग अच्छी तरह से कर रही है। इसी तरह से जितने भी आप आर्टिकल्स लिखते जाओ सारा को कॉपी पेस्ट करना है और यहाँ सक्सेसफुल आपको हो जाएगा तो आपको छोड़ देना है, रन जरूर करना है। और एक बात को ध्यान देना है, ये वाला जो लिंक है उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, इसको जरूर कॉपी करके बुकमार्क कर लेना है, क्योंकि बार बार आप इसको ओपन नहीं कर सकते हो, इसीलिए आपको इसको यहाँ पर क्लिक करना है और बुकमार्क के ऑप्शन पर क्लिक करके डन कर देना है। यहाँ पर बुकमार्क की तरह ऐड हो जाएगा या लिंक को कभी कॉपी करके रख सकते हो नोटपैड या कहीं पर भी आप आसानी से रख सकते हो। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जितने भी आर्टिकल्स लिखोगे 48 आवर्स तक आपको वेट करना है। इस मेथड से आपको हर आर्टिकल्स इंडेक्स होना शुरू हो जाएगा। सिर्फ आपको मैनुअली जाके सिर्फ कॉपी पेस्ट लिंक को कर देना है और कहीं पर भी झंझट आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखो ऐसे कंटेंट आपको लाते रहता हूँ तो आप लोग टू के सब्सक्राइबर जल्दी कंप्लीट करिए। हम लोग यहाँ पर बहुत नज़दीक हैं तो जल्दी आप लोग सब्सक्राइब करोगे तो कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।